हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं हरिशंकर कुमार आप लोग को हरिशंकर हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं हरिशंकर कुमार आप लोग को हरिशंकर यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आ रहा हूं। जैसे कि आप लोग जानते होंगे, पीएमजी दिशा CSC ID ऑनलाइन आवेदन कब से होगा शुरू, इसके न्यू तरीका आप लोग को आज मैं बताने वाला हूं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो जैसे कि अभी आप लोग को जानना है कि पीएम किसान का ऑनलाइन जो आवेदन होता है, आप लोग जो केसीसी लोन करते हैं बिना CSC ID का नहीं कर सकते हैं, उसके लिए आप बेहतरीन तरीका है। और जैसे कि आज आप लोग को पता होगा कि CSC ID क्लोज हो चुका है, फिर भी एक न्यू तरीका मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं कि एसएचजी और R R D SHG क्यों नहीं हो रहा है, पूरी जानकारी आप लोग को मिलेगा और एसएचजी का कोड कैसे मिलेगा वह भी प्राप्त आप लोगों को होने वाला है। और यह डिजिटल इंडिया के अंतर्गत पीएमजी दिशा सीएससी बिना CSC ID के आप लोग पीएम किसान का जो केसीसी लोन होता है वह आवेदन नहीं कर सकते हैं। यह बेहतरीन जानकारी आप लोगों के लिए है और CSC ID जल्द ही शुरू होने वाला है और इसी माह में लगभग पाँच या सात रोज के बाद शुरू होने वाला है, जो कि आप लोग को प्रत्येक वर्ष जो मार्च में ही होता है शुरू और 15 से 20 दिन के लिए यह रहता है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप लोग कर सकते हैं और काफ़ी बेहतरीन खासी कमाई आप लोग, अच्छी खासी कमाई इनसे आप लोग कर सकते हैं। आगे जो आपको जियो टैग होने वाला है इसी CSC ID से होगा और यह आप लोगों के लिए सुनहरा अवसर है कि इस CSC ID को आप लोग कैसे प्राप्त करें। और जब आप लोग जानते हैं कि एसएचजी से कैसे ले और एसएचजी का कोड प्राप्त कैसे करें, तो जो दीदी एवं बहन जीविका स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हुई हैं और आप लोग समूह में कार्यरत हैं और एसएचजी का कोड अगर आप लोग को पता है तो वह कोड दे के आप लोग वहां पे कर सकते हैं। मैं कुछ ही क्षणों में आप लोग को वेबसाइट पे ले जाऊंगा और उस वेबसाइट के जरिए मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि क्या हो रहा है। तो ज़रूर आप लोग इस न्यू तरीका को जानें और अपनाने की कोशिश करें और इस चैनल को प्लीज़ लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे। अगर आप लोगों को इसी तरह का वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट में वीडियो को ज़रूर लिखे कि क्या-क्या परेशानी आप लोग को आता है। मैं आप लोगों के लिए पुनः रहूँगा, लेकिन मैं आप लोग को सीधे ले चलता हूँ वेबसाइट की ओर और, और उस वेबसाइट पे बताता हूँ अभी क्या परेशानी है और जल्द ही खुलने वाला है, लेकिन परेशानी को आप लोग पहले देख ले कि क्या-क्या उसमें प्रोसेस है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, फाइनली हम कॉमन सर्विस पे आगे हैं और यह सेंटर पे, और आप लोग जानते हैं सीएससी का यह ओरिजिनल वेबसाइट हो गया। और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे थ्री डॉट के नीचे में थ्री स्लैश देख रहे हैं, इस स्लैश पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पे देख रहे हैं होम, उसके बाद अप्लाई है। जैसे ही अप्लाई पे हम क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप देख रहे हैं न्यू रजिस्ट्रेशन। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो कुछ ही क्षण आप लोग को समय विलम्ब लगेगा इसकी साइड खुलने में और जल्द यह खुल जाएगा। खुलने के बाद उसमें क्या-क्या प्रोसेस होगा मैं सारा प्रोसेस आप लोगों को बताने वाला हूं, आगे देखते रहिए क्या-क्या होता है। तो जैसे कि देख रहे हैं आपको वह लिंक खुल गया है न्यू रजिस्ट्रेशन पे, और देख रहे हैं यहाँ पे जैसे ही आप लोग पूरी डिटेल और आप लोग को सेलेक्ट द एप्लीकेशन टाइप्स करा, यहाँ पे आप लोग को तीन ऑप्शन आएगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, जैसे ही हम इस एरो पे क्लिक करते हैं तीन ऑप्शन आ गया, C S C, V L E, उसके बाद S H G self help group, उसके आर आर डी रजिस्ट्रेशन। तो उसके बाद आपको डायरेक्ट सीएससी पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर, कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही हम सीएससी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ आप देख रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है और यह फिलहाल जल्द ही शुरू होने वाला है। अगर मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पे जैसे कि दूसरा में आप देख रहे हैं S H G self help group का, जैसे ही सेल्फ हेल्प ग्रुप का यहाँ पे हम दिए उसके बाद पुनः कंप्लीट हो गया। उसके बाद करा S H G code, S H G code डालने के बाद आप मोबाइल नंबर दीजिए और मोबाइल नंबर के बाद यह कैप्चा को आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करें और कैप्चा डालने के बाद आप लोग इसको सबमिट कर सकते हैं। जैसे ही सबमिट कीजिएगा सारा कुछ प्रोसेस हो जाएगा। लेकिन अभी एसएचजी कोड देने के बावजूद भी यह कंप्लीटेड नहीं आ रहा है, क्योंकि इसको पूर्ण रूप से वहाँ पे व्यवस्थित नहीं किया गया है, इसीलिए अभी नहीं हो रहा है। जल्द ही सीएससी ऑनलाइन आवेदन शुरू होने वाला है, रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाला है। सबमिट करके फिर आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, सारा डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कैसे होगा मैं अगला वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि आप लोगों के लिए बेहतरीन वीडियो था यह। और आगे जो अगला मैं वीडियो लेके आऊँगा इसके जरिए काफ़ी बेहतरीन वीडियो होगा। अगर आप लोग इसी तरह का चाहते हैं कॉमन सर्विस सेंटर जो आप लोग को सीएससी सेंटर के अंतर्गत आता है, तो इससे आप लोग को अच्छी खासी कमाई हो सकता है। आगे जियो टेक भी इसी से आप कर सकते हैं। अगर प्लीज़ आप लोग इसी तरह का वीडियो चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि आप लोगों को इसी तरह का नए नए वीडियो मिलता रहेगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।